आज आप जानेंगे कि आधा और चौथाई को गणित में कैसे लिखा जाता है।
आज मुझे ज्यादा भूख नहीं है। मैं इस पराठे का सिर्फ एक चौथाई ही खाऊंगा, बाकी तुम खा लो।
ठीक है, ये तीन हिस्से मैं ले लेती हूँ।
अब मैं इस पराठे का एक चौथाई हिस्सा खाऊंगा, लेकिन तुमने इस पूरे पराठे का कितना हिस्सा खाया, कैसे बताएंगे?
कह दूंगी कि एक पराठे के तीन एक चौथाई हिस्से खाए।
ये बहुत मुश्किल हो गया। मुझे लगता है कि ये बताने का गणित में भी कोई तरीका होगा।
इसका गणित से क्या संबंध है?
अरे गणित से ही तो संबंध है। आधा, एक चौथाई जिसे हम चौथाई भी कहते हैं, ये सभी संख्याएं नंबर्स ही तो हैं।
संख्या, नंबर तो एक, दो, तीन ये होते हैं। आधा और एक चौथाई कोई संख्याएं, नंबर्स थोड़े ही हैं।
मुझे तो लगता है कि ये संख्याएं नंबर्स ही हैं। चलो खाना खाने के बाद मैडम से पूछते हैं, तभी पता चलेगा।
ठीक है। नमस्ते मैडम।
नमस्ते मैडम। नमस्ते नेहा और आयुष्मान, बताइए आज क्या जानना है? मैडम, हमको ये जानना है कि आधा और चौथाई भी संख्याएं नंबर्स हैं या नहीं। हाँ, ये संख्याएं नंबर्स ही हैं।
मगर आधा और चौथाई को तो शब्दों में लिखा जाता है। अगर ये संख्याएं नंबर्स हैं तो इनको अंकों में क्यों नहीं लिखते?
इनको अंकों में भी लिखा जाता है। अंकों में लिखने पर इनको जोड़ना और घटाना भी आसान हो जाता है।
अंकों में इनको कैसे लिखा जाता है?
बताती हूँ। ये देखो, ये एक आयत रेक्टेंगल है। इसको जब दो बराबर भाग में बांट देते हैं, तब एक हिस्से को इस पूरी आकृति का आधा कहा जाता है।
जी मैडम, लेकिन इसको संख्या नंबर के जरिए कैसे लिखेंगे?
बहुत आसान है। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि पूरी चीज के कुल कितने हिस्से हैं। इस पूरे आयत के तो कुल दो हिस्से हैं। हाँ, और हम ये दिखाने के लिए एक लाइन खींचकर उसके नीचे दो लिख देंगे। अब ये बताइए कि इन दो हिस्सों में से कितने हिस्से को आधा कहा जाएगा?
मैडम, इन दो हिस्सों में से एक हिस्से को आधा कहेंगे।
बिल्कुल सही। इसलिए एक को इस लाइन के ऊपर रखेंगे। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ दो में से एक हिस्सा।
पर इसको पढ़ेंगे कैसे?
इसको पढ़ा जाता है एक बटा दो, यानी दो हिस्सों में से एक हिस्सा।
तो फिर चौथाई को कैसे लिखेंगे?
जैसे मैंने आधे को लिखा है, वैसे ही आप चौथाई को भी लिख सकते हैं।
मैं कोशिश करती हूँ। इस आकृति के चार बराबर हिस्सों में से एक हिस्सा चौथाई कहलाता है। इसको लिखने के लिए हम सबसे पहले बटे का निशान लगा देंगे, उसके बाद उसके नीचे लिखेंगे कि आकृति के कुल कितने हिस्से हैं। इस आकृति के कुल चार हिस्से हैं, इसलिए बटे के निशान के नीचे चार लिखेंगे और उन चार में से एक हिस्सा चौथाई हुआ, इसलिए बटे के ऊपर एक लिखेंगे।
इसका मतलब एक चौथाई लिखने के लिए हमें एक बटे चार लिखना होगा। आप दोनों ने सही बताया है। मैडम, हमने पराठे के चार बराबर हिस्से किए थे। मैंने उनमें से एक हिस्सा खाया तो उसको एक बटे चार लिख सकता हूँ, पर नेहा ने तीन हिस्से खाए तो उसको कैसे लिखेंगे?
ये भी आसान है। पहले बटे का निशान लगा लीजिए। बटे के नीचे पराठे के कुल हिस्से लिखे जाएंगे, यानी चार। बटे के ऊपर ये लिखा जाएगा कि पराठे के कुल कितने हिस्सों में से नेहा ने कितने हिस्से खाए, यानी तीन। तो हम कहेंगे कि नेहा ने पराठे का तीन बटे चार हिस्सा खाया है। तीन बटे चार को तीन चौथाई भी कहा जाता है।
अच्छा, मैंने पराठे का एक बटे चार हिस्सा खाया और नेहा ने पराठे का तीन बटे चार हिस्सा खाया।
हाँ आयुष्मान, अब आप समझ गए हो। अब आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए और कोई दिक्कत आती है तो मेरे पास आइए।
ठीक है मैडम।
आज आपने सीखा कि आधा, चौथाई इत्यादि भी नंबर है और इनको अंकों में लिखा जा सकता है। और जब भी पूरी वस्तु के कुछ हिस्से को देखना हो तो बटे का प्रयोग किया जाता है। वस्तु को कुल कितने हिस्सों में बांटा गया है, इसको बटे के नीचे लिखा जाता है और कुल हिस्सों में से जितने हिस्सों को दर्शाया जाता है उसको बटे के ऊपर लिखा जाता है। जैसे किसी वस्तु का आधा हिस्सा दिखाने के लिए एक बटे दो लिखा जाता है, जिसका मतलब होता है दो में से एक हिस्सा, और चौथाई के लिए एक बटे चार लिखा जाता है, जिसका मतलब होता है चार में से एक हिस्सा।